सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे आत्मा और ब्रह्म में, कर्मकांड में, यज्ञ प्रणाली में या मातृशक्ति में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा मातृशक्ति में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नृत्य करती हुई नर्तकी की मूर्ति किस स्थान से प्राप्त हुआ है? rangpur, banwali, lothal या mohanajodado? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा mohanajodado. mohanajodado से नृत्य करती हुई नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरोहित आवास किस स्थान से देखने को मिला है? hadappa, mohanajodado, कालीबंगा या मांडा? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका mohanajodado. mohanajodado से पुरोहित आवास देखने को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, sindhu ghati sabhyata में कलश समाधान कलश समाधान का साक्ष्य कहाँ से मिला है? rangpur, hadappa, सुरकोटदा या रोपड़? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका सुरकोटदा। सुरकोटदा से sindhu ghati sabhyata में कलश समाधान का प्रमाण मिला है और यहीं से घोड़े की हड्डी का भी प्रमाण मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मातृदेवी की मूर्ति का प्रमाण कहाँ से मिला है? hadappa, mohanajodado, rangpur या banwali? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका hadappa. hadappa से मातृदेवी की मूर्ति का साक्ष्य मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, hadappa sabhyata में सूती वस्त्र का अवशेष कहाँ देखने को मिला है? hadappa, mohanajodado, rangpur या banwali? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा mohanajodado. mohanajodado से सूती वस्त्र का साक्ष्य मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चन्हुदड़ो किस नदी के किनारे स्थित है? रावी, सिंधु, सतलज या चेनाब? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा सिंधु। सिंधु नदी के तट पर चन्हुदड़ो स्थित है और सिंधु नदी के तट पर ही mohanajodado स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, sindhu ghati sabhyata का वह कौन सा स्थान था जहां से घरों के दरवाजे ठीक सड़क पर खुला करते थे? mohanajodado, hadappa, rangpur या lothal? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा lothal, क्योंकि lothal एक व्यापारिक स्थल था और यहाँ के दरवाजे ठीक सड़क पर खुला करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, banwali किस नदी के तट पर स्थित है? प्रवरा नदी, हिंडन नदी, रंगोई नदी या भोगवा नदी? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा रंगोई नदी। रंगोई नदी के तट पर banwali स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव के साथ कुत्ते को दफनाने का अवशेष किस स्थान से मिला है? rangapur, रोपड़, banwali या rakhighdhi? तो इसका इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा रोपड़। और ऐसा ही मानव के साथ कुत्ते को दफनाने का अवशेष मध्य पाषाण काल में कश्मीर के बुर्ज होम में देखने को मिला था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, sindhu sabhyata में धान की भूसी कहाँ से मिली है? rangapur, रोपड़, banwali या rakhighdhi? तो दोस्तों इसका आपका सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा rangapur. rangapur से धान की भूसी का साक्ष्य मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, hadappa काल में तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ है? hadappa काल में तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ है? rakhighdhi, दैमाबाद, banwali या रोपड़? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा दैमाबाद। तो दोस्तों अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को अभी तक ले सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, कौन सा नगर sindhu sabhyata के बंदरगाह नगर थे? lothal, सुतका गेंडोर या बालाकोट या इनमें से सभी? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा डी, इनमें से सभी, क्योंकि lothal भी एक बंदरगाह नगर था, सुरकोटदा और बालाकोट ये सभी बंदरगाह नगर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन सिंधुकालीन स्थल में एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों का निशान है? hadappa, mohanajodado, चन्हुदड़ो या lothal? तो दोस्तों इसका आपका सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा चन्हुदड़ो। चन्हुदड़ो में एक ही ईंट पर देखा गया कि बिल्ली का पीछा करते हुए एक कुत्ता के पैरों का निशान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, hadappa काल के लोग किस धातु से परिचित नहीं थे? सोना, चांदी, कांसा या लोहा? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा लोहा, क्योंकि सिंधु घाटी के लोग लोहा से परिचित नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की पहली नगरीय सभ्यता कौन थी? सुमेरियन सभ्यता, बेबीलोन की सभ्यता और सीरिया की सभ्यता या सिंधु घाटी की सभ्यता? तो दोस्तों इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा वो हो जाएगा सिंधु घाटी की सभ्यता, क्योंकि सिंधु घाटी की सभ्यता विश्व की पहली नगरीय सभ्यता थी। तो दोस्तों यहीं पर आज का सेशन समाप्त होता है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को अभी तक ले सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर दें और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें।